नमस्कार, D5 channel Hindi के प्रोग्राम धर्म धरोहर संस्कृति में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। इस प्रोग्राम में हम धर्म धरोहर या फिर संस्कृति से जुड़ी जानकारी देते हैं, जिनके की साक्ष्य आज भी धरती पर मौजूद हैं। आज इसी कड़ी में हम आपको बताएंगे कि भगवान श्री कृष्ण चौंसठ कलाओं में निपुण थे, जिनमें कि ये कहा जा सकता है कि सारी सृष्टि ही समाहित थी। इसी बारे में आज हम आपको बताएंगे। भगवान श्री कृष्ण सतयुग, त्रेता युग के बाद द्वापर युग में जब अधर्म बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, तब उन्होंने भगवान श्री विष्णु हरि, जो कि भगवान श्री कृष्ण के रूप में जन्म लेकर आए थे, उन्होंने धरती पर जन्म लिया था। और इसके बाद उन्होंने जो किया वो सब आपके सामने है। उनकी लीलाओं का वर्णन हम बताएंगे कि उन्होंने किस तरीके से क्या-क्या किया।
इसमें एक चीज़ और भी साफ दिखाई देती है मैम कि सतयुग, त्रेता युग और द्वापर युग और भगवान श्री कृष्ण के बारे में कहा जाता है कि इनके देहांत से पहले, यानी कि देहांत नहीं कह सकते, देवागमन से पहले, इनके देवागमन के 80 साल के बाद कलयुग का प्रारंभ हुआ, जो हमारे पुराणों में इसके बारे में वर्णित है। तो ये भी कहा जा सकता है कि भगवान श्री कृष्ण इस धरती पर देवी देवताओं के रूप में या भगवान श्री कृष्ण के रूप में आखिरी ऐसे देवता थे जिन्होंने पूर्णावतार के रूप में अवतरित होना माना। इसमें एक चीज और भी है कि श्री कृष्ण के जीवन में इतनी लीलाएं हैं, हर एक लीला हर अलग-अलग रंग को दर्शाती, दर्शाती।
दर्शाती है।
भगवान श्री कृष्ण के अगर बाल रूप की बात करें, क्योंकि बाल रूप ही इस मानस धरती पर सबसे पहला रूप है, वह है मानस रूप। और मानस रूप में भगवान श्री कृष्ण का लीलाओं को वर्णन शायद शब्दों से व्याख्या करना मुश्किल ही नामुमकिन है, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण का बालपन गोकुल और वृंदावन में बीता। बाल रूप की अगर बात करें तो ताड़का, पूतना, शकटासुर जैसी राक्षसों का वध किया जाना ये बाल रूप में उनके स्वभाव में शामिल था, तभी उन्हें उनके दर्शन हमें इस धरती पर आसानी से मिलते हैं। और खास रूप माखन चोर, माखन चोर के रूप में बाल रूप का श्री कृष्ण का रूप आज भी हमारी लीलाओं में वर्णित दिखाई देता है।
इसके बाद आता है श्री कृष्ण का गोपाल रूप, यानी कि वो ग्वाले के रूप में सामने आए। वो गाय चराते थे, गायों को चराने के लिए वो वन में लेकर के जाते थे अपने परिवार वालों के साथ में। जब उनके साथ में जो जाते थे उनके सखा या मित्र कह लें या फिर और जो ग्वाले जाते थे, जो पुरुष होते थे उनको ग्वाले कहा जाता था और जो महिलाएं होती थी उनको ग्वालन। और फिर उसके बाद में उनको अगर शॉर्ट में कहा जाए तो उन्हें गोप कहा जाने लगा और महिलाओं को गोपियाँ। शायद इसी वजह से जब भी श्री कृष्ण डांडिया रास करते थे तो उनके साथ में गोपियाँ मौजूद होती थी, यानी कि वो ग्वालन उनके साथ जब डांस किया करती थी तो उसे गोपियाँ कहा जाने लगा। और ये डांस मथुरा, वृंदावन और यहाँ तक कि गुजरात में बहुत फेमस है डांडिया डांस।
जी, अगला रूप है उनका गोवर्धनधारी श्री कृष्ण। भगवान श्री कृष्ण के अगर गोवर्धनधारी श्री कृष्ण के रूप में हम व्याख्या करें तो ये रूप बेहद ही खास है। इसमें भगवान श्री कृष्ण ने जल प्रलय से बचाने के लिए गोवर्धन पर्वत को अपनी तर्जनी उंगली पर उठाने में एक नया रूप सामने लाया और लोगों को इंद्र देवता के प्रकोप से भी बचाने के लिए काम किया। इतना ही नहीं, उन्होंने चानूर और मुष्टिक जैसे खतरनाक मल्लों का भी वध किया। इसमें एक रोचक प्रसंग भी है। इस मथुरा और वृंदावन के इलाके में आमतौर पे भगवान इंद्र की पूजा करने की ज्यादा परंपरा थी। तो श्री कृष्ण तो भगवान का वैसे ही रूप थे, मानस रूप थे, परंतु उन्होंने जब सभी लोग कहते थे कि वे भगवान इंद्र को अगर प्रसन्न करेंगे तभी इस धरती पर जल की वर्षा होगी और अन्न पैदा होगा, तब उन्होंने इस पूजा को बाधित करने के लिए या उसको समाप्त करने के लिए एक नया रूप धारण किया, वो था गोवर्धन धारी। और इंद्र ने अपना पूरा जोर लगा दिया, वहां पर जल प्रलय भी कर दी, परंतु इस इलाके को कुछ भी हानि नहीं हुई। तब श्री कृष्ण ने इंद्र को कहा कि ये इस तरह की पूजा अर्चना जबरन करवाने का कोई औचित्य नहीं है। इंसान को अपने इष्ट को मानने के लिए केवल मन से और बुद्धि से ही उसका प्रयोग करना चाहिए।
जल प्रलय से बचाने के लिए श्री कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत को अपनी तर्जनी उंगली पर उठा लिया था और सभी गांववासी उसके नीचे इकट्ठे हो गए थे ताकि वो उस जल प्रलय में समा न सकें।
जी, बिल्कुल।
इस वजह से भी इनको पूजा जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसके बाद आता है एक शिष्य के रूप में उनका आ, होना। उज्जैन में उन्होंने गुरु संदीपन के आश्रम में अपने भाई बलराम, अपने दोस्त सुदामा के साथ शिक्षा ग्रहण की थी और जब शिक्षा पूरी हो गई थी, यानी कि दीक्षा देने का समय आया, तो उन्होंने गुरु संदीपन के मृत पुत्र को यमराज से वापस लाकर अपनी दीक्षा दी, यानी कि उनको गुरु दक्षिणा दी। इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि उन्हें जैन धर्म में भी पूजा जाता है। उन्होंने 22वें तीर्थंकर के रूप में नेमीनाथ जी के रूप में शिक्षा ग्रहण की थी।
जी, भगवान श्री कृष्ण का अगला रूप है सखा और सखियां। इनके नाम में बहुत लंबी फहरिस्त है। श्री कृष्ण के सभी सखा और सखियां सभी जाति, धर्म, अमीर गरीब की सीमा को पार करके उनके साथ जुड़े हुए हैं। इनमें सुदामा, श्रीदामा, मधुमल, सुबाहु, सुबल, भद्र, सुभद्र, मणिभद्र, भोज, तोक कृष्ण, वरुथप, मधुकंठ, विशाल रसाल, मकरंद, सदानंद, चंद्रहास, वकुल, शारद, बुद्धि प्रकाश और प्रिय अर्जुन के नाम प्रमुख रूप से लिए जाते हैं। जबकि श्री कृष्ण की सखियों में राधा और ललिता का नाम प्रमुख तौर से अंकित है। जबकि ब्रह्म वैवर्त में पुराण के अनुसार चंद्रावली, श्यामा, शैव्या, पद्या, राधा, ललिता, विशाखा, भद्रा, चित्रा, सुदेवी, ललिता, विशाखा, चंपकलता, इंद्रुलेखा, रंगदेवी, सुदेवी, कृतिमा के नाम भी सखियों के रूप में प्रमुख माने गए हैं। इसके अलावा भौमासुर से मुक्त करवाई गई सोलह हजार से अधिक महिलाओं को भी श्री कृष्ण की गोपियों की श्रेणी में सम्मिलित किया जाता है।
इसके बाद आता है श्री कृष्ण का प्रेमी रूप। श्री कृष्ण की बहुत सारी गोपियां हुआ करती थी जो कि उन्हें दिलो जान से चाहती थी। इसका उल्लेख कई कवियों ने किया है, यहाँ तक कि पुराणों में भी उनकी रासलीला का उल्लेख मिलता है। उनकी रासलीला आध्यात्मिक और प्रासंगिक रूप से उनकी व्याख्या की गई है कि किस तरीके से वो रासलीला किया करते थे, गोपियां उन्हें कितना दिलो जान से चाहती थी।
जी, श्री कृष्ण का अगला रूप है कर्म योगी रूप। कर्म योगी रूप में भगवान श्री कृष्ण ने अपने सखा अर्जुन को कुरुक्षेत्र के युद्ध में गीता का ज्ञान प्रदान किया। यही कर्म योग से अवगत करवाया। जो काम श्री कृष्ण ने कहा है, उन्होंने कहा कि कर्म को समझना चाहिए, तभी हम अपने पिछले और अगले जन्मों से मुक्ति पा सकते हैं।
जो किया है वो करना है और जो हमने पिछले जन्म में किया उसको हमें भोगने के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। साम, दाम, दंड, भेद, इन सभी का उपयोग उन्होंने करने की जानकारी प्रदान की। इतना ही नहीं, उन्होंने प्रत्येक रूप में विजयी होने की भी चाह को स्वीकार किया और समूचे जीवन में पूरे जिम्मेवारी से इसका पालन करने के लिए प्रेरित किया।
इसके बाद आता है श्री कृष्ण का धर्म योगी रूप। उन्होंने महर्षि वेदव्यास के साथ मिलकर धर्म की स्थापना करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। गीता में उन्होंने कहा कि जब जब धर्म की हानि होगी तब तब मैं इस धरती पर जन्म लूँगा और अधर्म का नाश करूँगा। इसके अलावा श्री कृष्ण धर्म के मार्ग पर हमेशा अग्रसित होने के लिए सबको प्रेरित करते रहे।
अगला रूप है बलशाली श्री कृष्ण। सभी जानते हैं कि महाभारत में, महाभारत का विशाल युद्ध में भगवान श्री कृष्ण ने अस्त्र और शस्त्र उठाने का, न उठाने का फैसला किया था और उस वचन पर वह कायम भी रहे। परंतु इसके अलावा उन्होंने जितने भी युद्ध किए उनमें विजय हासिल की। उनमें कई युद्ध ऐसे भी हैं श्री कृष्ण के, चानूर, मुष्टिक, कंस, जरासंध, काल यवन, नरकासुर, पौंड्रक और जामवंत से भयंकर युद्ध हुए और उनको पराजित भी किया। इतना ही नहीं, प्रिय अर्जुन और भगवान शंकर के साथ भी उन्हें एक बार युद्ध करना पड़ा था। श्री कृष्ण की चतुराई के मायने तो इस बात से भी अंदाजा लगाया जा सकता है कि जब उन्होंने अपने आप को देखा तो उन्हें श्री रणछोड़ के रूप में भी स्वीकार किया और उन्होंने रण छोड़कर अपने आप को उस युद्ध से अलग करने के लिए भी एक नया प्रयास किया, जो आज भी भगवान श्री कृष्ण की चतुराई को वर्णित करता है। मथुरा को छोड़कर द्वारका में बसना उनका एक नया प्रयोजन था, जिसके तहत उन्होंने दो स्थान पर अपने जो मिट्टी है वहां की, वहां पर आज भी उनकी चरण धूलि प्राप्त होती है।
भगवान श्री कृष्ण का अगला रूप है महायोगी रूप। महायोगी मतलब कि जिसको योग की साधना बहुत ज़्यादा हो। भगवान श्री कृष्ण को महायोगी कहने में कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। भगवान श्री कृष्ण का शरीर बहुत ही लचीला था, मगर वो अपनी इच्छा अनुसार उसे वज्र के समान कठोर बना सकते थे। यहीं तक ही नहीं, वो इतनी यौगिक शक्तियों के जानकार थे कि वो योग के बल पर उन्होंने मृत्यु तक अपने शरीर को जवान बनाए रखा था।
अगला रूप है भगवान श्री कृष्ण का पूर्णावतार। महाभारत के युद्ध में जब अर्जुन उनके प्रिय सखा ने सभी अपने अस्त्र शस्त्रों को त्याग कर युद्ध छोड़ने का फैसला किया था, तब उन्होंने अपने पूर्ण अवतार के दर्शन करवाए थे। तब उन्होंने ज्ञात हुआ अर्जुन को कि वह पूर्ण अवतार हैं और इस धरती पर और कुछ भी नहीं। जब पूर्ण अवतार मेरे साथ हैं तो इस युद्ध में मेरी जीत निश्चित है। एक इसमें खास चीज और भी सामने आती है, वो ये कि अर्जुन को ही केवल पूर्ण भगवान के दर्शन नहीं हुए थे, उसमें संजय भी शामिल थे जिनको दिव्य दृष्टि प्रदान की गई थी, क्योंकि महाभारत की समूची जानकारी संजय ने ही धृतराष्ट्र को बताई थी और वो दर्शन करने वाले केवल अर्जुन ही नहीं संजय भी थे, जिन्हें यह ज्ञात हो गया था कि इस धरती पर पूर्ण परमात्मा के रूप में श्री कृष्ण ही विद्यमान हैं।
श्री कृष्ण को बहुत ही राजनीतिज्ञ और कूटनीतिज्ञ भी माना जाता रहा है, क्योंकि श्री कृष्ण जैसा चाहते थे वैसा करवा सकते थे। मतलब कि उन्होंने भविष्य को अपनी इच्छा अनुसार मोल्ड कर दिया था। यहाँ तक ही नहीं, उन्हें ये पता था कि दुर्योधन से किस वक्त उसके शरीर को पूरी तरह वज्र के समान नहीं बनवाना है। मतलब ये कि उसका पूरा शरीर ऐसा ना हो जाए कि उस पर कोई वज्र प्रहार कर ही ना सके। इसलिए उन्होंने दुर्योधन को इस तरीके से मैनिपुलेट करा कि वो पूरी तरह से उनके कहे में आ जाए। इसके अलावा उन्होंने, उन्हें ज्ञात था कि कब कहाँ क्या करना है। यहाँ तक ही नहीं, उन्होंने शक्तिशाली बार्बरिक का सिर भी मांगा और वो सिर आज भी खाटू श्याम जी के रूप में राजस्थान के खाटू में स्थित है, जहाँ पे भगवान खाटू श्याम जी की पूजा की जाती है।
जी।
इसके अलावा घटोत्कच को सही समय पर उन्होंने युद्ध में उतारा। ऐसी कई और घटनाएं हैं जिनके जरिए हमें ये पता चलता है कि श्री कृष्ण कितने बड़े राजनीतिक और कूटनीतिज्ञ थे।
इसमें एक घटना और भी सम्मिलित है मैम, वो ये कि श्री कृष्ण ने कर्ण से उनके कुंडल और कवच को भी इसी कारण उन्होंने हासिल करवाने में योगदान दिया, क्योंकि अगर वो कुंडल और कवच रहता तो अर्जुन कर्ण से जीतने में कभी भी सफल ना हो पाते।
कवच और गुण और महाभारत का पूरा युद्ध ही बदल जाता है एक तरीके से।
तो ये युद्ध ही बदल जाता है, उसका परिप्रेक्ष्य ही अलग कुछ होता जो आज जो हमारे सामने है। रिश्ते और श्री कृष्ण, ये है उनका अगला रूप। श्री कृष्ण के बारे में सभी जानते हैं कि वो पांडवों के संग थे, परंतु ये भी सत्य है कि उनके कौरवों के साथ भी बहुत घनिष्ठ ही नहीं पारिवारिक संबंध थे। अगर भगवान श्री कृष्ण के बेटे सांब की बात की जाए तो वो दुर्योधन की बेटी लक्ष्मणा के साथ उनकी शादी हुई थी, यानी कि दुर्योधन भगवान श्री कृष्ण के समधी भी थे। इसके अलावा श्री कृष्ण की आठ पत्नियां थीं, जिनमें रुक्मणी, जामवंती, सत्यभामा, मित्रवंदा, सत्या, लक्ष्मणा, भद्रा और कालिंदी। श्री कृष्ण के बारे में यह भी कहा जाता है कि इनसे इनके अस्सी पुत्रों ने जन्म लिया था।
श्री कृष्ण की तीन बहनें हुआ करती थी, एकांगदा, सुभद्रा और द्रौपदी। श्री कृष्ण ने अपनी बहन सुभद्रा की शादी अर्जुन के साथ करवाई थी। ये हम सभी को पता है क्योंकि महाभारत हम सभी ने देखी है। ऐसी ही और जानकारी लेकर के हम फिर से आपके सामने हाजिर होंगे। अब मुझे वंदना को
और मुझे प्रदीप शाही को इजाज़त दीजिए। इस तरह के रोचक प्रसंग लेकर हम आपके समक्ष फिर पेश होते रहेंगे। धन्यवाद।
नमस्कार।